हेलो गाइस, मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel info with Vijay. तो इस वीडियो में गाइस हम स्टार्ट करेंगे हमारे मेन एक्टिविटी के अंदर code को स्पेसिफाई करना inside the on service connected and on service disconnected method के अंदर। और प्रीवियस वीडियो में गाइस मैंने कुछ एरर को फिक्स किया था, तो डेफिनेटली आपको मैं वो वीडियो रेकमेंड करता हूँ कि आप पहले उस वीडियो को जरूर देख लेना, क्योंकि उसके अंदर मैंने कुछ फिक्सेस को अप्लाई किया था सो that कि हम इस वीडियो के अंदर उन एरर को हमें सॉल्व ना करना पड़े अगेन, क्योंकि मैंने जब Application को दोबारा से code करके रन किया तो I was facing so many issues, क्योंकि वहाँ पे वो टाइपो हो रखे थे, जिस वजह से मेरा जो सोर्स code है वो मिसमैच हो रखा था प्रीवियस सोर्स code से, जिस वजह से मेरी Application वर्क नहीं कर रही थी। लेकिन अब Application वर्क फाइनली कर रही है, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में उन एरर्स को सॉल्व कर दिया, जो कि था एक प्लेबैक लिसनर। तो यहाँ पे मैंने गलत वेरिएबल डिक्लेयर कर रखा था। और तो म्यूजिक सर्विस क्लास के अंदर भी मैंने एक पर्टिकुलर एरर को सॉल्व किया था। यहाँ पे इंस्टांस था तो इंस्टेंट लिखा हुआ था, मैंने यहाँ पे उसको चेंज करके इंस्टांस कर दिया है। अलॉन्ग विद that guys मैंने यहाँ पे जो हमारी एक्टिविटी थी जो कि एक है बटन प्ले पोस्ट, तो इसका जो आईडी का नेम था वो भी टाइपो हो रखा था, तो उसे भी मैंने चेंज कर दिया। Now let's get start with this video. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ एम म्यूजिक सर्विस। तो यहाँ पे है हमारा एम म्यूजिक सर्विस, तो हमें इसे इनिशियलाइज करना है एंड सबसे पहले इसको हमें ब्रैकेट के अंदर आई बाइंडर की फॉर्म में बनाना है। तो यहाँ पे आपको स्मॉल आई बाइंडर यूज करना है, जो कि आपने पैरामीटर यहाँ पे स्पेसिफाई कर रखा है, तो वही हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं आई बाइंडर। एंड then इसके बाद आपको यहाँ पे यूज करना है एज ऑपरेटर, तो एज एक यहाँ पे कीवर्ड है। Then इसके बाद हम यहाँ पे यूज करेंगे music service dot local binder, तो यहाँ पे आपको कैपिटल लोकल बाइंडर यूज करना है। देन आफ्टर दैट आपको अपने ब्रेसेस से बाहर आ जाना है, देन डॉट आपको यहाँ स्पेसिफाई करना है और इंस्टांस को एक्सेस करना है जो कि हमारा म्यूजिक सर्विस क्लास में पड़ा हुआ है। तो यहाँ से इसे हमने एक्सेस कर दिया। अब इसके बाद ये लाइन ऑफ code यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, तो सेमी कॉलन की जरूरत नहीं है kotlin के अंदर। देन एम प्ले अडेप्टर, तो यहाँ पे हमने एम प्ले अडेप्टर को यहाँ पे अब ऑब्जेक्ट को यूज करेंगे। देन एम म्यूजिक सर्विस जो हमने ऊपर ही इनिशियलाइज कर रखा है उसको हम यूज करेंगे एंड यहाँ से हम कॉल कर देंगे हमारे मीडिया प्लेयर होल्डर के ऑब्जेक्ट को जो हमने डिक्लेयर कर रखा है एट दी टॉप। तो यहाँ पे हमने ऑन सर्विस कनेक्टेड, अब हमने अपने मीडिया प्लेयर होल्डर के अंदर सर्विस को कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हमारे यहाँ पे कंडीशन चेक करनी है, इफ जो हमारा एम प्ले बैक लिसनर है, जो कि हमने एम प्ले बैक लिसनर बना रखा है जो कि एट दी टॉप, जिसको मैंने चेंज किया था वेरिएबल पिछले वीडियो में, अगर वो इक्वल टू है नल के तो हमारे को कंडीशन एग्जीक्यूट करनी है जो कि फर्स्ट केस में होगा नल। यहाँ पे आपको फिर से एम प्ले बैक लिसनर, तो एम प्ले अडेप्टर आ गया, एम प्ले बैक लिसनर जो कि आपका ऑब्जेक्ट है, इज इक्वल टू आपको करना है इसके प्ले बैक लिसनर के, जो कि ये है आपका। एंड आफ्टर दैट आपने जो प्लेबैक लिसनर है उसको यहाँ पे आपने मेमोरी एलोकेट कर दी इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को, क्योंकि ऊपर हमने इसको सिर्फ डिक्लेयर किया हुआ है विद द नल वैल्यूज। तो kotlin में हम इस तरीके से मेमोरी एलोकेट करते हैं, न्यू ऑपरेटर की जरूरत नहीं होती। देन इसके बाद यहाँ पे आते हैं हमारे एम प्लेयर अडेप्टर को। अब एम प्लेयर अडेप्टर की हमें जरूरत है। देन इसके बाद हम यहाँ पे कॉल करेंगे set playback info listener method. तो यहाँ पे हमें set playback info listener call करना है एंड देन यहाँ पे हमें प्लेबैक इन्फो लिसनर को एज अ ऑब्जेक्ट भी पास कर देना है। तो यहाँ पे वही हमारा एम प्लेबैक इन्फो लिसनर, तो हमने यहाँ पे ऑब्जेक्ट पास कर दिया। इसके बाद अब हमारे को यहाँ पे आप देखोगे तो टाइप मिसमैच आ रहा है, तो यहाँ पे नल सेफ्टी रेफरेंस चेक हमें अप्लाई करना है with the two sign of exclamation sign.
अब इसके बाद गाइस जैसे हमारा लिसनर यहाँ पे सेट हो गया, हमने सर्विस को कनेक्ट कर दिया, इसके बाद हमारे को यहाँ पे रन टाइम परमिशन का भी code को पॉपअप करना है ताकि यूजर रन टाइम परमिशन को भी अलाउ कर दे। तो यहाँ पे हम कॉल कर देंगे check read storage permission code को। आफ्टर दैट हमारा जो ऑन सर्विस कनेक्टेड है इसके अंदर हमारे को स्पेसिफाई करना है code like M music service. तो यहाँ पे हमारा जो है एम म्यूजिक सर्विस, इसको हमें यहाँ पे नल करना है ताकि जो हमारी सर्विस है वो डिसकनेक्ट हो सके। तो यहाँ पे मैंने इसे स्पेसिफाई कर दिया नल। सो फाइनली अब हमारे code हो चुके हैं कंप्लीट। हमने डू बाइंड सर्विस और ये डू अनबाइंड सर्विस मेथड्स की जो coding थी प्रीवियसली कुछ वीडियोस में की थी, तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और सीख सकते हैं। देन हमें अपने डू बाइंड सर्विस मेथड को कॉल करना है ऑन क्रिएट के अंदर बिफोर द सेट व्यूज। तो क्योंकि सर्विस को हम पहले व्यूज से पहले ही चलाना चाहते हैं तो यहाँ पे हम कॉल करेंगे डू बाइंड सर्विस मेथड को। तो फाइनली हमने यहाँ पे कॉल कर दिया। अब पहले इसलिए करा ताकि व्यू सेट होने से पहले हमारी सर्विस रन हो जाए। सो गाइस अब हमारी coding हो चुकी है कंप्लीट। अब फाइनली टाइम आ चुका है कि हम अपनी Application को रन करके देखें हमारे फिजिकल डिवाइस में। तो फिजिकल डिवाइस में मैं इसलिए रन कर रहा हूँ क्योंकि एज यू नो कि मेरे जो दोनों ऑडियो आउटपुट पोर्ट है वो मैं यूज़ करता हूँ for the microphone. So that is reason कि मैं आपको अपने सिस्टम की ऑडियो डायरेक्टली माइक में नहीं जनरेट करा के दिखा सकता, इसलिए मैं यहाँ पे फिजिकल डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ। और रियल लाइफ में भी आपको अपने फिजिकल डिवाइस में ही Application को रन करना चाहिए। So let's start running the application into my physical device. तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो ये मेरी Application लॉन्च हो चुकी है। तो जैसे ही आप देख सकते हो यहाँ पे रन टाइम परमिशन का code आ चुका है। तो जैसे विंडो पॉप है तो मुझे परमिशन अलाउ करनी है, तो सिंपली मैं क्लिक करता हूँ अलाउ पे। तो आप देख सकते हैं परमिशन अलाउ हो चुकी है और ये आ चुकी है हमारी म्यूजिक प्ले स्क्रीन। तो क्लिक करते हैं हमारे इस प्ले बटन पे, तो अभी कुछ भी नहीं है, दोबारा से क्लिक करते हैं। देन अब आप देख सकते हैं म्यूजिक हमारा प्ले होना स्टार्ट हो चुका है। अगर मैं दोबारा से क्लिक करता हूँ तो हमारा पॉज स्टेट में जा चुका है, मीन्स म्यूजिक पॉज हो चुका है। दोबारा मैं क्लिक करता हूँ तो हमारा म्यूजिक वापस से प्ले हो रहा है। देन इन्फाइनाइटली बैकग्राउंड में भी प्ले होता रहेगा म्यूजिक। मैंने अपनी Application को देखो बंद भी कर दिया है। वापस से क्लिक करता हूँ, इसके बाद बैक बटन क्लिक करता हूँ, स्टिल मेरी Application इस समय प्ले हो रही है। तो मैं इसको पॉज कर देता हूँ। तो फाइनली गाइस हमारी Application म्यूजिक प्ले कर रही है। पिछले कुछ वीडियोस की मेहनत हमारी अब यहाँ पे रंग लाई है। So that's it for this video guys. अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, हम अपने लिस्ट व्यूज के अंदर पर्टिकुलर यहाँ पे म्यूजिक को डिस्प्ले करेंगे। अभी इसने कॉन्स्टेंटली जो पहला म्यूजिक हमारे डायरेक्टरी के अंदर पड़ा होगा उसको इसने पॉपअप करके प्ले कर रहे हैं। तो अभी अगर आप नेक्स्ट करोगे तो नेक्स्ट फंक्शनैलिटी ये सब भी हमने इनेबल करनी है। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे हम चाहते हैं कि जो सॉन्ग टाइटल है वो भी डिस्प्ले होए। तो ये सारा काम हम करेंगे हमारे आने वाले वीडियोस के अंदर। So that's it for this video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे Like करें, Share करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल पर चैनल को Subscribe कर ले, बेल आइकन भी दबा ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही मैं नई वीडियोस अपलोड करता हूँ। और अगर गाइस आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है during the development of this application तो आप Comment डाउन कर सकते हैं बिलो द वीडियो. डेफिनेटली मैं आपको रिस्पॉन्ड कर दूंगा within 24 hours. Thank you for watching guys, see you in the next video.